Hi friends, safety for all zero one पे स्वागत है। आज हम लोग जो बात करेंगे वो है आपका रूफ में काम करने से पहले हम लोग जो चेकलिस्ट बनाते हैं ना, उसके बारे में डिटेल से आज बात करेंगे। वो फॉर्म कैसे भरा जाता है और उसको कैसे बनाया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है आपका कंपनी का लोगो लगाइए। मान लीजिए आपका यहाँ कॉन्ट्रैक्टर और क्लाइंट का हिसाब है तो दोनों तरफ दोनों का लोगो लगा लीजिए, एक तरफ कॉन्ट्रैक्टर का, एक तरफ क्लाइंट का। उसके बाद आपका जो कंपनी है वो कंपनी का नेम यहाँ पुट कीजिए और हेडिंग दे दीजिए checklist for work starting on roof. उसके बाद documents number, issue number, date, अगर रिवीजन हुआ है ये डॉक्यूमेंट्स, रिवीजन नंबर, डेट ये लिखिएगा। उसके बाद रेफरेंस डॉक्यूमेंट्स और ये स्टैंडर्ड, जो स्टैंडर्ड फॉलो करके आप ये चेकलिस्ट बना रहे हैं ना, और आपका कंपनी जो स्टैंडर्ड फॉलो करते हैं वो स्टैंडर्ड यहाँ पुट कीजिएगा। उसके बाद आता है प्रोजेक्ट नेम एंड नंबर, उसके बाद date, location, type of roof, ये पुट कीजिएगा। उसके बाद आता है यहाँ call serial number, description, condition, remark. ये सीरियल नंबर में एक एक करके डिस्क्रिप्शन है यहाँ, और डिस्क्रिप्शन अगर मान लीजिए कंडीशन अगर येस है तो येस कीजिएगा, नो है तो नो, और नॉट एप्लीकेबल है तो एन ए कर दीजिएगा। और रिमार्क्स में एक्स्ट्रा कुछ पॉइंट आपका है और पॉइंट में कुछ लिखना है तो वो रिमार्क्स में लिखिएगा। सबसे पहले एक्सेस, जो एक्सेस है, एक्सेस आपको एक्सेस में जो जो पॉइंट आता है वो आपको पहले चेक करना पड़ेगा। मान लीजिए स्ट्रक्चर जो है ऊपर से दिखाई दे रहा है क्या, ठीक है। उसके बाद आप एक्सेस कैसे करेंगे रूप में, वो इंटरनली और एक्सटर्नली वो चेक करेंगे आप। तर उसके बाद आता है एक्सेस जो है, कौन सा एक्सेस आपको दिया गया है, और एक्सेस जो पॉइंट है वो रिपेयर कंडीशन जो है वो देखना पड़ेगा आपको। मटेरियल को कैसे आप रूप में लेके जाएंगे वो देखना पड़ेगा, और फॉल अरेस्टर जो है उसको चेक करना पड़ेगा। फॉल अरेस्टर चेक करने के लिए अगर आपको हेल्प की ज़रूरत है तो आप मेरा दूसरा वीडियो दे सकते हैं, देख सकते हैं। और आपका कंपनी का जो है मेथड स्टेटमेंट बनाया गया है ना, उसमें पीपी स्पेसिफिकेशन में वो फुल्ली लिखा जाता है, वो देख लीजिए एक बार, वो आपको हेल्प करेगा। कंपनी का जो मेथड स्टेटमेंट है वो आपको इधर हेल्प करेगा। उसके बाद अनप्रोटेक्टेड एज, ऊपर काम कर रहे हैं उसमें तो देखिए जो एज है आपका अनप्रोटेक्टेड एज रहेगा, तो उसमें जो है आपका अगर वो एज है तो आपको वो डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा। उसके बाद कोई भी गार्ड रेल प्रेजेंट है क्या और गार्ड रेल का हाइट कितना है वो सब देखना पड़ेगा, ठीक है। और वॉकवे ऑन रूफ उसमें जो जो चेक करना पड़ेगा वो प्रेजेंट है क्या, उसका क्लियरिटी जो है विजिबल है जो दिखाई देता है क्या वो अच्छे से, और कोई हैजार्ड है क्या वो भी यहाँ देना पड़ेगा। हैजार्ड है तो क्लीन करना पड़ेगा। कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन रूप में है क्या देखेंगे, एंकरेज वो भी चेक करना पड़ेगा। इक्विपमेंट जो है, इक्विपमेंट का डिटेल्स अगर है तो वो आपको डिटेल्स यहाँ लिखना पड़ेगा इक्विपमेंट का, ठीक है। और कोई भी एनी एक्स्ट्रा कंसिडरेशन है तो वो आपको पुट करना पड़ेगा यहाँ, ठीक है। ओपनिंग में आता है जो जो आधार ओपनिंग है गार्ड रेल्स, उसके बाद जो गार्ड रेल का और कोई होल है क्या वो आपको यहाँ डिटेल्स पुट करना पड़ेगा। फॉलिंग इक्विपमेंट रिस्क है क्या वो भी। और अदर कंसिडरेशन में है कम्युनिकेशन, जैसे मान लीजिए ऊपर काम करना है ना, वर्कर का कम्युनिकेशन कैसा होगा उसका कोई भी प्रोटोकॉल है क्या वो देखना पड़ेगा। और साइनेज, जो हर साइट में हर काम शुरू करने से पहले साइनेज देखना पड़ेगा, ठीक है। ये सब पूरा चेक करने के बाद आप अगर सेटिस्फेक्शन आपको मिला तब ये वेरीफाई कीजिए। और ये जो जो ये बनाया है उसका signature, name and date must. उसके बाद चेक करता है सेफ्टी इंजीनियर या सेफ्टी ऑफिसर, ठीक है। और वेरी यार एक्सेप्ट करता है आपका एचएससी हेड या सेफ्टी हेड जो है। तो ऐसे बनाया जाता है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों को हेल्प करेगा। तो हेल्प करे तो लाइक तो ज़रूर माँगता है ना हम लोग, लाइक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को, तो कोई भी वीडियो आपको मिलेगा। ये हम लोग जो है इसी तरह का सेफ्टी का हर वीडियो बनाते हैं, जितना कोशिश करते हैं हम लोग जितना इजी भाषा में आपको समझाए, वो बेसिक जो नीड है वो एक स्टूडेंट का ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता है ना, तो कम टाइम में क्लियरेंस आपको दिमाग में सब सब इजीली आपको समझ में आए, वही कोशिश करते हैं। तो चलिए, ओके बाय।